अजाब भारत के सितिहास में ये लव्ज बहुत माइने रखता है सियासत में जब भी इस शप्त के एंट्री होती है कॉंग्रेस खिर जाती है क्योंकि इंद्रा गादी ने देश में पहली बार अमर्जेंसी लगाई थी एक बार फिर एमर्जेंसी की चर्चा है लेकिन इस बार बात एमर्जेंसी फिल्म की हो रही है जिसकी रिलीज पर रोक लग गई है फिल्म की आक्टर प्रेडियूसर कंगना रुनौथ के साथ साथ गीतकार मनोज मुंतशिर खुलकर फिल्म पर लगे बैन के फैसले के खिलाफ अपनी अवास बुलंद कर रहे हैं सोशल मीडिया पार मनोज मुंतशिर ने एक वीडियो पोस्ट करते हुए कहा कि लगे हाथ हमसे एक और सर्टिफिकेट छीन लेना चाहिए कि हम अभिव्यक्ति की अजादी का सम्मान करने वाले लोग हैं छोड़िये ये महानता का ढोग मनोज मुंतशिर का अक्रोश किस ये है आपको पता है फिल्म एमेजिंसी के रिलीज पर रोक लगी तो मनोज ने कई ऐसे सवाल खड़े किये जो वाजिब भी लगते हैं मनोज ना सिर्फ सवाल उठा रहे हैं बलकि मनोज के मताबिक फिल्म पर बैन अभिव्यक्ति की अजादी पर चोट है मनोज ने कहा कि सर्टिफिकेट का ये खेल आदा दूरा क्यों खेला जा रहा है पूरा खेला जाना चाहिए लगे हाथ हमसे एक और सर्टिफिकेट छीन लेना चाहिए कि हम अभिव्यक्ति की आजादी का सम्मान करने वाले लोग है और महानता का धूंग छोड़ दीजिए मनोज ने डंगे की चोट पर कहा कि फिल्म में वही दिखाया गया जो सच है और सच से किसी को आपती नहीं होनी चाहिए सिख समुदाय के विरोध को लेकर भी मनोज मुंतशिर बोले उन्होंने पूछा कि जब इंद्रा गांदी की हत्या हुई तो उसे आक्सिरेंट तो नहीं कह सकते है सवाल ये है कि उनकी हत्या करने वाले सत्वन सिंग और बेअट सिंग क्या सिख समुदाय से नहीं आते थे अगर वो सिख थे तो फिर फिल्म में क्या दिखाया जाए एमेजेंसी फिल्म के गीतकार मनोज मुंतशिर ने और भी सवाल खड़े किये उन्होंने पूछा अगर भिंडर वाले आतंगवादी था तो उसे आतंगवादी कहने में किसे आपत्ती है मनोज मुंतशिर के खिलाफ खड़े सिख समुदाय के रवये से भी वो आहत है उनका कहना है कि उन्हें हैरत है कि सिख इस तरह से बरताव कर रहे है मनोज कहते हैं कि जो सिख समुदाय उंकार सतनाम बोलकर सच्चाई के लिए बेखोफ होकर लड़ता आया है वो किसी फिल्म में दिखाए गई सच से कैसे डर सकता है मनोज मुंतशर के मुताबिक सिख तो भारतपर्श के इतिहास का सुनहरापन्ना है क्योंकि जब वो सर पर केसरी पगली बांद कर निकलते हैं तो पूरा देश उन्हें सम्मान से देखता है बरहाल मनोज और कंगना दोनों चालेंज कर रहे हैं कि वो फिल्म को बिना किसी कटके रिलीस करवाएंगे इसके लिए उन्हें चाहे जैसे भी कानूनी लड़ाई लड़नी पड़े लेकिन देश के सामने एमेर्जेंसी का सच लाकर रहेंगे इस पर आपकी क्या राय है कमें सेक्शन पर लिक कर हमें जरूर बताए और हां देश भर की तमाम बड़ी खबरों के लिए देखते राये सिर्फ और सिर्फ एबीपलाइव